हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है माँ बेटे की रसोई में। आज हम बनाने वाले हैं दाल की बर्फ़ी। उसके लिए पहले हम चने दाल को पानी में एक घंटे के लिए भिगो लेंगे। यह chana daal, इलायची, कटे हुए kaju, chini, chandi ka brk. अब हम अपने भिगोए हुए chana daal को मिक्सी में पीस लेंगे बिना पानी का उपयोग किए। हमारा टेक्सचर थोड़ा दरदरा आएगा। अब हम अपने गरम कढ़ाई में दो चम्मच घी डाल देंगे। जब हमारा घी गर्म हो जाएगा तो हम अपना chana daal का मिश्रण डाल देंगे। अब हम अपना chana daal के मिश्रण को पाँच से आठ मिनट तक लगातार चलाएँगे। हम इसे तब तक चलाएँगे जब तक ये मिश्रण एक दूसरे से सेपरेट होने ना लगे। अब आप जैसे देख सकते हैं, ये चीनी डालने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसमें अपना आधा कप चीनी डाल रहे हैं। इसमें चीनी डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट तक लगातार चलाएँगे। चीनी को पिघलाने के लिए इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि ये मेल्ट हो जाए। अब आप टेक्सचर देख सकते हैं, ये आपस में बाइंड हो रहा है। इस मिश्रण को जिस प्लेट में हम सेट करेंगे उस प्लेट में हमें थोड़ा सा घी लगाना पड़ेगा कि ये आसानी से छोड़ दे। अब हम अपने हल्के हल्के हाथों से मिश्रण को सेट कर देंगे। इसे ना हम ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, इसे हम बर्फ़ी की तरह एकदम सेट कर देंगे। पहले हम इलायची डालेंगे।
अब कटे हुए kaju डालेंगे, जो एकदम ऑप्शनल, अगर आप चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते तो नहीं भी डाल सकते। इसे हम chandi ka brk से सजाएंगे, वो भी ऑप्शनल है, बस हम इसे डेकोरेटिंग पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं। इसे हम बर्फ़ी के आकार में काट देंगे। तो आप जैसा देख सकती है कि कितना टेस्टी बना है। तो please try this at home और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा।